दोस्तों यह है नोवा सेटअप वार का एपिसोड नंबर पंद्रह, जिसमें आज आपको मिलने वाला है विंटेज और रेट्रो का मिक्स सा सेटअप, जो कि कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरीके के सेटअप को अगर आप अपने किसी भी फोन में सेट करना चाहते हो तो उसका प्रोसेस क्या है जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हो ट्रिकी बॉय सिड चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हर बार की तरह सेटअप के लिए आपको कुछ फाइल्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जिसमें आपको दो फाइल्स मिल जाएंगे, फ्री और पेड। तो फ्री फाइल का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, जो कि पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा, जिसका पासवर्ड इसी वीडियो के एंड में मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखना। और जो पेड एप्लीकेशंस है तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप पेड एप्लीकेशंस प्ले स्टोर से परचेस कर सकते हो तो जरूर परचेस करना, ताकि डेवलपर की हेल्प हो पाए। अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते या नहीं परचेस कर पाते हो तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर डी एम करना, मैं वहाँ पर आपको पेड फाइल्स का लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो जैसे कि मैंने कहा कि फ्री फाइल में आपको मिल जाएंगे एक आइकन पैक, यहाँ पे नोवा लॉन्चर का एप्लीकेशन मिल जाएगा, वॉलपेपर मिल जाएगा, नोवा का बैकअप मिल जाएगा और के डब्ल्यू जी टी का बैकअप मिल जाएगा। और उसके बाद जो पेड एप्लीकेशंस हैं तो इसमें आपको के डब्ल्यू जी टी प्रो और एस बी का के डब्ल्यू जी टी एप्लीकेशंस मिल जाएगा। तो अगर आप इन्हें परचेस कर सकते हो तो प्ले स्टोर से जरूर परचेस करना, और नहीं कर पाते हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर डी एम करना, मैं वहाँ पे आपको इसका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो जब आपके पास फ्री और और पेड दोनों फाइल्स आ जाएं तो आपको जितने भी एप्लीकेशंस एप्लीकेशंस हैं उन्हें इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद से जो भी आप अपने होम स्क्रीन पे वॉलपेपर को यूज कर रहे हो उसको चेंज करके जो मैंने सेटअप वाला वॉलपेपर दिया हुआ है उसको सेट कर लेना है। तो यहाँ पे हम फटाफट अपने होम स्क्रीन के वॉलपेपर को चेंज कर लेते हैं। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने वॉलपेपर को चेंज कर लिया है। वॉलपेपर को चेंज करने के बाद से आपको नोवा लॉन्चर को डायरेक्ट ओपन नहीं करना है। उससे पहले आपने जो के डब्ल्यू जी टी प्रो वाला एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है तो आपको उसको एक बार ओपन करना है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब आप इसको ओपन करोगे तो आपके डायरेक्टरी में इसका एक बैकअप फाइल बन जाएगा कस्टम नाम से, जिसका यूज अभी आपको आगे मैं बताऊंगा कि कहां करना है। तो आपको एक बार के डब्ल्यू जी टी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है इंस्टॉल करने के बाद से। चूंकि मेरा ऑलरेडी ओपन था, लेकिन आप फर्स्ट टाइम जब इसको इंस्टॉल करना तो इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद से आपको नोवा लॉन्चर को यहाँ पे ओपन करना है। तो जब आप फर्स्ट टाइम नोवा लॉन्चर को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो आपको नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करना है और यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई करोगे तो हर बार की तरह नोवा लॉन्चर हट जाएगा। तो फिर हम नोवा लॉन्चर को टैप करेंगे और कुछ इस तरीके का नोवा लॉन्चर का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो हम होम स्क्रीन पर टैप किए हुए रहेंगे और सेटिंग पे टैप करके यहाँ पे note not set is default होगा, इस पर टैप करके हम इसको अपना डिफॉल्ट लॉन्चर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ यहाँ पे हमने नोवा लॉन्चर को डिफॉल्ट लॉन्चर सेलेक्ट कर लिया। अब आपको क्या करना है, अब आपको फिर होम स्क्रीन पे टैप किए रहना है, सेटिंग पे टैप करना है। सेटिंग पे टैप करने के बाद से आपको आ जाना direct backup and import setting, इस पे आपको टैप करना है। और टैप करने के बाद से यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आपको आ जाना है रिस्टोर और मैनेज बैकअप। अब जो मैंने फ्री फाइल आपको दिया हुआ है तो उस, उस जिप फाइल को जब आप एक्सट्रैक्ट करोगे तो उसमें आपको एक नोवा बैकअप मिलेगा। तो आपको वहां पे चले जाना है जहां पे आपने फ्री फाइल एक्सट्रैक्ट करके रखा हुआ है, जो जिप फाइल थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो फ्री फाइल है उसके अंदर एक vintage car by Sid dot Nova backup का एक फाइल मिल जाएगा। तो आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आप फाइल वे पे टैप करोगे, उसके बाद से यहाँ पे आ जाएगा allow Nova launcher to access photo media and files on your device, permission granted कर देना है, आएगा ओवरराइट करंट लेआउट, तो आपको ओके कर देना है। अब जैसे आप ओके करोगे तो हर बार की तरह फिर नोवा लॉन्चर हटेगा।
और इस बार हम Nova Launcher को टैप करेंगे तो कुछ टाइम लेगा। तो अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपका होम स्क्रीन देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको आपके ऐप्स देखने को मिल जाएंगे जिस जिनके आइकन्स चेंज हैं, और यहाँ पे जो मेन विजिट है वो अभी गायब है। तो अभी मैंने कुछ देर पहले आपको कहा था कि एक बार आप K W G T pro install करके ओपन कर लेना, तब उसका मैं काम आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पे है। तो आपको आप जो भी फाइल एक्सप्लोरर यूज करते हो उसको यहाँ पे ओपन कर लेना है, चाहे वो डिफॉल्ट वाला हो चाहे जो भी हो। तो यहाँ पे मैं ई एस वाला यूज़ करता हूँ, तो मैं ई एस को ओपन कर लेता हूँ। ई एस को ओपन करने के बाद से फ्री वाले में आपको मिल जाएगा विंटेज कार बाय सिड। तो इसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके कट कर लेना है। कट करने के बाद से आपको बैक आ जाना है और अपने डायरेक्टरी में आपको एक फोल्डर मिल जाएगा कस्टम नाम से। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे कस्टम नाम का फोल्डर मिलेगा। इसके अंदर आपको विजिट वाले सेक्शन में आके और जो आपने विजिट जो मैंने आपको दिया हुआ है बैकअप फाइल उसको कट करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अब जैसे यहाँ पे आप पेस्ट कर दोगे तो आपको फिर होम स्क्रीन पे आ जाना है। होम स्क्रीन पे आने के बाद से आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद से एक्सपोर्टेड में आ जाना है। अब एक्सपोर्टेड में आप जैसे ही आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो विंटेज कार बाय सिड जो आपने वहाँ पे पेस्ट किया वो यहाँ पे दिख रहा है। तो इस पे आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करोगे तो मैंने जो इसकी साइज और जो इसका एडजस्टमेंट है वो मैंने एकदम डिफॉल्ट रखा हुआ है। मतलब ये किसी भी फोन पे आप इसको सेट करोगे तो एक डिफॉल्ट साइज ही आपको देखने को मिलेगा। तो आप इसके साइज को मत चेंज करना, बस यहाँ पे आपको नेम चेंज करना है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है welcome back Sid, तो आपको जैसे कि आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का जब आप इसको सेलेक्ट करोगे तो देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे आ जाना है ग्लोबल में, और ग्लोबल में आप आओगे तो यहाँ पे सिड लिखा हुआ मिल जाएगा। तो इस पर आप टैप करके जो भी आपको अपना आपका नेम है वो यहाँ पे एंटर करके यहाँ पे डन कर देना। अब जैसे यहाँ पे आप डन करोगे तो यहाँ पे आपका नेम शो होने लगेगा। उसके बाद से आपको यहाँ पे सेव कर देना है। कुछ इस तरीके का विजिट ऐड करने के बाद से आपका होम स्क्रीन देखने को मिलेगा, जो काफी मस्त सा लुक दे रहा है और काफी एकदम से रेट्रो और विंटेज मिक्स लुक आपको मिल जा रहा है। और ये जो विजिट है इसकी बात करें तो इस विजिट में आपको यहाँ पे आपका जो वेदर कंडीशन है वो देखने को मिल जाएगा। Included Facebook, WhatsApp, Instagram app apps भी देखने को इसमें मिल जाएंगे और आज का डेट टाइम जो भी है सारे इस विजिट में आपको देखने को मिल जाएंगे। यानी एक विजिट में आपका बहुत सारा चीज देखने को मिल जाता है। और जो आइकन्स है वो आइकन्स मुझे काफी सही लगे, क्योंकि जो ऐप्स के आइकन हैं देख सकते हो काफी विजिबल भी हैं और काफी अच्छा खासा यहाँ पे डार्क में देखने को मिल जाते हैं। और जो इस वॉलपेपर का कलर है वैसा ही मैंने यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी इसका जीरो करके रखा हुआ है, ताकि आपके ऐप्स के जो आइकन है वो भी विजिबल है और उसकी जो नेम है वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाए। तो काफी अच्छा खासा लुक यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ऊपर सर्च बार देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको जो सर्च बार का कलर है वो भी आपको एकदम सेम वॉलपेपर की तरह ही देखने को मिलेगा, जो काफी मस्त सा लुक दे रहा है। तो देखिए यार वीडियो के एंडिंग का टाइम आ गया है, तो मैं फ्री जिप का पासवर्ड बता देता हूँ। पासवर्ड है रेट्रो सेटअप और इस पासवर्ड का यूज करके आप फ्री वाले जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। तो I hope ये सेटअप आपको पसंद आया होगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जो भी नोवा सेटअप को सेट करना पसंद करते हैं, तो उनके लिए वीडियो काफी हेल्पफुल होगी। और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, ताकि फ्यूचर में आने वाली ऐसी इंटरेस्टिंग टेक और कस्टमाइजेशन की वीडियोस के अपडेट आपको मिल सकें। तब तक के लिए thanks for watching. मिलते हैं नई वीडियो के साथ। See you soon.